नमस्कार दोस्तों, ग्रेट टू इंडिया यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। यह है फ्यूचर लर्निंग प्लेटफॉर्म। तो दोस्तों, आज की हमारी जो क्लास रहने वाली है suchna sahayak bharti से related most important MCQ series. तो आज की अपनी क्लास 52 और मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQ 26 से 50। तो चलो स्टार्ट करते हैं COMPUTER साइंस के क्वेश्चन। क्वेश्चन संख्या 26। 26 क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखिए, यदि आप विंडोज़ 98 को विंडोज़ एक्सपी में बदलते हो तो इसे क्या कहते हैं? मतलब विंडोज 98 से विंडोज एक्सपी में बदलना हो तो इसे क्या कहा जाता है? तो ध्यान रखें, अपडेट, अपग्रेड, अपलोड या अप स्टार्ट जो या पैच। तो यहाँ पे 26 का जो सही आंसर रहेगा क्या किया जाता है? अपग्रेड किया जाता है। जब आपको विंडोज 98 से आपने किस में कन्वर्ट किया है? एक्सपी में। निम्नलिखित में से कौन सा COMPUTER प्रोग्रामिंग एनगेजेज नहीं है? तो ध्यान रखें, एनगेजेस जो नहीं है बताना है। तो यहाँ पे देखो Java, M S Excel, basic, COBOL या सी प्लस प्लस। तो यहाँ पे देखा जाता है तो 27 में सही आंसर रहेगा एम एस एक्सेल, क्योंकि एम एस एक्सेल जो होता है ये क्या होता है, एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का प्रोग्राम है। तो यहाँ पे सही आंसर क्या रहेगा, यहाँ पे बी रहेगा। एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो डेटा को सूचना में बदलकर प्रोसेस करती है, मतलब डेटा को इंफॉर्मेशन में बदलकर जो प्रोसेस करती है उसे क्या कहा जाता है, वो यहाँ पे बताना है। तो यहाँ पे उसे जो कहा जाता है एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जो होता है COMPUTER. इनमें से कौन सा एक अपसाइड डाउन माउस है? अपसाइड डाउन माउस जो है वो यहाँ पे बताना है। तो यहाँ पे 29 का जो आंसर होगा सही कौन सा होगा, देखिए ट्रैक पॉइंट, ट्रैक पैड या इनमें से कोई नहीं, जॉयस्टिक या ट्रैक बॉल। तो यहाँ पे अपसाइड डाउन जो माउस होता है वो होता है ट्रैक बॉल। सही आंसर ई। एक में बटन व मेन्यू होते हैं जो सामान्यतः उपयोग में आने वाले कमांड तक एक्सेस देते हैं। तो कमांड तक जो एक्सेस देता है वो कौन देता है? Windows, menu bar, tool bar या फाइंड। तो यहाँ पे जो 30 का जो सही आंसर होगा उससे बोलते हैं टूल बार। बताइए सीआरएम शब्द का अर्थ क्या है? सीआरएम शब्द का जो अर्थ होता है वो होता है customer relationship management. Customer relationship management जो है इसकी फुल फॉर्म हो गई सीआरएम की। मॉनिटर्स और प्रिंटर्स जैसे डिवाइस जो COMPUTER से कनेक्टेड होते हैं कहलाते हैं। तो क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है पेरिफेरल डिवाइस। सही आंसर सी। निम्नलिखित में से किसे सेकेंडरी स्टोरेज का रूप नहीं माना जाता है? तो यहाँ पे जो सेकेंडरी स्टोरेज का रूप नहीं माना जाता है वो बताना। तो ऑप्टिकल डिस्क जो सीडी और डीवीडी होती है तो वो जो होती है सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस के अंतर्गत आती है। ये लिखा हुआ यहाँ पे फ्लॉपी डिस्क, ये भी secondary storage, hard disk, floppy disk जो होती है और फ्लैश ड्राइव ये भी सेकेंडरी स्टोरेज में आती है। रैम जो होती है प्राइमरी मेमोरी होती है। सही आंसर क्या रहेगा 33 का, यहाँ पे सॉरी यहाँ पे सेकेंडरी स्टोरेज का रूप जो नहीं माना जाता है वो बताना है। तो सही आंसर आएगा यहाँ पे रैम।
इंट्रानेट या एक्स्ट्रानेट जुड़े हुए प्रत्येक COMPUTER का एक अलग होना चाहिए। तो यहाँ पे ध्यान रखें, जो एक होता है एक्स्ट्रानेट और एक होता है इंट्रानेट, तो इन दोनों में फर्क क्या, ध्यान रखें, एक प्राइवेट होता है और एक निजी और एक होता है गवर्नमेंट। तो यहाँ पे जो प्रत्येक COMPUTER को ये जो नेट जुड़े होते हैं, प्रत्येक COMPUTER का एक भाग होना चाहिए, तो वो क्या होता है, तो ये जो होता है क्या होता है, प्रॉक्सी सर्वर होते हैं। क्या होता है, प्रॉक्सी सर्वर। COMPUTER एक ऐसा उपकरण है जो सिर्फ गणक ही नहीं बल्कि सूचना को संसाधित करने वाला साधन भी है। कौन सी, गणितीय, अगणितीय, विपणन या ए एन बी दोनों। तो यहाँ पे 35 का सही आंसर रहेगा, यहाँ पे ध्यान रखें। तो ये क्या करता है, COMPUTER गणक ही नहीं बल्कि सूचना को संसाधित करने वाला साधन है। तो ये ध्यान रखें, गणितीय कैलकुलेशन भी करता है, यहाँ विपणन मतलब ये भी होता है, और अगणितीय ये कैलकुलेशन नहीं होती। तो सही आंसर रहेगा यहाँ पे ये दोनों, कौन कौन से, डी और यहाँ पे ए। प्रथम पीढ़ी की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज किसका प्रयोग हुआ? फर्स्ट जनरेशन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में किसका प्रयोग हुआ है? तो ये हुआ है मशीनी लैंग्वेज का। हार्डवेयर की एक इकाई जो COMPUTER प्रोसेसिंग पर नजर रखती है, तो ये जो नजर रखती है ये रखती है कंसोल। सही आंसर सी। 38, ये विशेष डेस्कटॉप COMPUTER का मुख्य घटक है जो प्रोसेसर, मेमोरी, कुछ स्टोरेज डिवाइसों, डिस्प्ले और साउंड सर्किट को धारण कर होल्ड करता है, उसे क्या कहा जाता है? तो उसे क्या कहा जाता है, ध्यान रखें। तो ये जो होता है क्या होता है, ये होता है सिस्टम यूनिट। सही आंसर ई। COMPUTER में प्रयोग की जाने वाली आईसी चिप किससे बनी होती है? तो ये जो आईसी चिप होती है वो बनी होती है सिलिकॉन से। सही answer B. Arithmetic and logical unit, यहाँ पे फोर ऑप्शन दे रखे हैं। तो यहाँ पे अर्थमेटिकल लॉजिकल यूनिट, यहाँ पे 40 का जो सही आंसर क्या रहेगा, यहाँ पे रहेगा गणितीय संक्रियाएं पूरी करता है और तुलनाएं करता है। तो सही आंसर क्या रहेगा यहाँ पे 40 का सही आंसर रहेगा सी, फर्स्ट और थर्ड। स्टोरेज यूनिट क्या प्रदान करती है? स्टोरेज यूनिट जो है स्टोरेज करता है। तो यहाँ पे ये क्या करता है, सूचना व निर्देशों के लिए स्टोरेज। सही आंसर बी। अधिकतम उत्पादों पर प्रिंट लाइन है, प्रिंट लाइन कौन सी होती है? तो ये होती है जीयूआई, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस। सही आंसर क्या रहेगा 42 का, सॉरी 42 गलत है ये। अधिकतम उत्पादों को प्रिंट लाइन है, ये जो इस तरीके से प्रिंट लाइन होती है कोई भी प्रोडक्ट, तो ये जो होता है क्या होता है, बार कोड। सही आंसर क्या रहेगा, डी।
बैंडविड्थ इन नेटवर्क का क्या अर्थ है? बैंडविड्थ नेटवर्क का क्या अर्थ होता है? ये बैंडविड्थ का मतलब होता है कम्युनिकेशन की ट्रांसमिशन कैपेसिटी। सही आंसर ई, 43 का ई। ऑप्टिकल डिस्क में डेटा रिट्रीव करने और रिकॉर्ड करने के लिए प्रयोग की जाने वाली प्रकाश की किरण क्या कहलाती है? तो ये जो प्रकाश की किरण जो होती है क्या कहलाती है? ऑप्टिकल डिस्क में लेजर कहलाती है। सही आंसर डी। computer नेटवर्क में फायरवॉल क्या है? तो फायरवॉल क्या होता है? एक हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर को कंट्रोल करना, उसमें रोकना, जो बाहर से आने वाली इंफॉर्मेशन को रोकने का जो काम होता है वो फायरवॉल का होता है। तो यहाँ पे जो सही आंसर है वो है computer नेटवर्क का एक ऑपरेटिंग सिस्टम या बैंडविड्थ बढ़ाने का सॉफ्टवेयर या एक अभिकल्पित डिजाइन सिस्टम या एक ब्राउजिंग सॉफ्टवेयर या नेटवर्क की फिजिकल बाउंड्री। तो यहाँ पे जो सही आंसर है computer नेटवर्क का एक ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। सही आंसर सी। डिजिटल टेलीकम्युनिकेशन से संबंधित शब्द आईएसडीएन का क्या नाम है? आईएसडीएन की जो फुल फॉर्म है वो है इंटीग्रेटेड, इंटीग्रेटेड सर्विस और digital network. Integrated service digital network, ये किसकी फुल फॉर्म हो गई यहाँ पे? आईएसडीएन की। तो सही आंसर क्या रहेगा यहाँ पे? इंटीग्रेटेड सर्विस डिजिटल नेटवर्क, सही आंसर रहेगा ई, 46 का ई। निम्नलिखित में से कौन सा डिवाइस जो इनपुट डिवाइस नहीं है वो बताना है। माउस इनपुट डिवाइस होता है, लाइट पेन इनपुट डिवाइस होता है, touch pad input device, keyboard input device, video input device नहीं होता है। सही आंसर 47 का ई। सभी तार्किक एवं गणितीय परिकलन जो computer द्वारा किए गए हो पर computer पर होते रहते हैं उसे यहाँ पे क्या कहा जाता है? तो ये जो होता है वो होता है सेंटर प्रोसेसिंग यूनिट, मतलब सीपीयू। इनपुट आउटपुट प्रोसेसिंग डिवाइसों का समूह का निरूपण करता है। तो ये जो निरूपण करता है कौन करता है? Computer system. सही आंसर डी। निम्नलिखित में से कौन विषम, मतलब इसमें से जो ओड है वो बताना है। तो यहाँ पे देखिए स्पाईवेयर, ट्रोजन और मालवेयर, वायरस ये सभी है, लेकिन फर्मवेयर यहाँ पे गलत हो जाएगा। तो यहाँ पे 50 का सही आंसर क्या रहेगा? ई। और ये जो थे वायरस से रिलेटेड थे और ये एक फर्मवेयर सॉफ्टवेयर हो गया। तो यहाँ पे सही आंसर क्या रहेगा? यहाँ पे ई। तो 50 का सही आंसर ई। तो दोस्तों आज की computer क्लास यहीं एंड करते हैं। तो दोस्तों यदि आपको ये क्लास अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.